दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय C E O Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज तीस जुलाई सन दो हज़ार तेईस दोस्तों रविवार, आज का एपिसोड हम गवार गवार सीड और गवार गम के लिए आपके लिए विशेष एपिसोड लाए हैं। दोस्तों अजय एस्ट्रोमनी गुरु देश का पहला चैनल है जो बयालीस commodities पांच मार्केट पर लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक प्रस्तुत करता है। हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। दोस्तों कुछ समय पहले हमने आपको गवार सीड और गवार गम में तेजी की बात कही थी जो कि अक्षर सत्य साबित हुई। स्पॉट और और फ्यूचर मार्केट के अंदर वायदा बाजार में गवार सीड और गवार गम तेज तेजी दिखाया। गत वर्ष जब गवार गम का उत्पादन कम होने से मंडी एवं गवार गम मिलों में हाजिर के माल में भारी कमी की सम, की समाचार मिल रहे हैं। दूसरी ओर नई फसल आने में अभी तीन से चार महीना समय बाकी है। इस बार बिजाई भी कम होने के समाचार हैं, जिसका पूर्व आकलन हमने आपको दिया था, क्योंकि विपरजय चक्रवाती तूफान के वजह से पश्चिमी राजस्थान में समय से पूर्व शानदार बरसात की वजह से और गुजरात और राजस्थान में दूसरी फसलों पर किसानों का रुझान बढ़ा और और गवार सीड की बिजाई में लगभग बीस से पच्चीस प्रतिशत का, का कम का अनुमान है। दोस्तों इन परिस्थितियों में गवार के अंदर कुछ तेजी बनने की संभावना बन सकती है। दोस्तों गवार का उत्पादन कम होने और मंडियों में अब अराइवल थोड़ी थोड़ी कम हो गई है और केवल छोटे या बड़े स्टॉकिस्ट ही माल अपना खरीद बिकवाल कर रहे हैं। गत वर्ष गवार का उत्पादन गौरतलब है कि दो अक्टूबर को व्यापारियों ने एक करोड़ के आसपास उत्पादन की बात कही थी। अब वही व्यापारी गण और दूसरे लोग अब पचास से साठ लाख मैट्रिक टन की बातें कर रहे हैं। दोस्तों महत्वपूर्ण ये हो रहा है कि अभी वर्तमान समय में खबर निकल के आ गई है कि लगभग अस्सी से पिचासी प्रतिशत माल प्रोसेस हो चुका है और उत्पादक मंडियों में स्टॉक कम होने के समाचार हैं। उधर N C D x future market में भी गवार गम और गवार सीड की हाजिर की अपेक्षा सत्तर प्रतिशत व्यापार अधिक होने के समाचार है, जिसकी डिलीवरी के लिए अब माल के लिए एक प्रश्न चिन्ह है। और यही कारण है डिलीवरी के अभाव में लगातार अगस्त सितंबर के सौदे बढ़ते जा रहे हैं, जिसके कारण हनुमानगढ़, जोधपुर, बीकानेर, अहमदाबाद, राजकोट के अलावा हरियाणा के भिवानी, दादरी के साथ साथ राजस्थान के दौसा, डिडवाना, नागौर, चूरू लाइन में गवार का स्टॉक कम होने के समाचार हैं। हालांकि भारी तेजी के बाद वायदा बाजार में उतार चढ़ाव चल रहा है, लेकिन अगस्त की डिलीवरी के डब्बे में बहुत अधिक ज़्यादा लगने से बाजार फिर में मामूली तेजी और लगती है। गौरतलब है इस बार बीज भी काफ़ी ऊंचे दाम में बिक रहे हैं और वहीं गम मिलों के निर्यात सौदे अभी कुछ पेंडिंग होने के समाचार मिल रहे हैं।
अमेरिका और यू ए ई में गम का स्टॉक काफ़ी कम रह जाने के कारण लगातार निर्यातकों की लिवाली बनी हुई है, जिससे गम मिले अब वहां पर स्टॉक की एक पर एक प्रश्न चिन्ह लग रहा है। यही कारण है गवार के भाव तीन दिनों में एक सौ पचास से दो सौ रुपये बढ़कर राजस्थान व गुजरात की मंडियों में पाँच हज़ार नौ सौ पचास से छह हज़ार ऊपर निकल गए हैं और ये छह हज़ार पचास और छह हज़ार पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल के भाव के समाचार मिल रहे हैं। जोधपुर अहमदाबाद लाइन में गम के भाव भी बारह हज़ार सात सौ से बारह हज़ार आठ सौ रुपये के आसपास चल रहे हैं। नई फसल आने में अभी लंबा समय बाकी होने के कारण और निर्यातकों के लिए ने सौदे पेंडिंग होने से गम की खपत आगे बढ़ने के अब आसार नजर आ रहे हैं। फलत एक महीने के अंतराल में पाँच सौ छह सौ रुपये की अब बड़े व्यापारी तेजी धार रहे हैं, लेकिन अब महत्वपूर्ण यह रहेगा कि ऊपरी भाव में माल पे माल बेचकर निकलना उचित रहेगा या और उसके लिए एक महीना इंतजार करना है। इस विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। दोस्तों याद रखना, गवार हमेशा देता है चकमा और गवार एक ऐसा कमोडिटी है जो कि पश्चिमी राजस्थान, हरियाणा, राजस्थान, पंजाब और गुजरात, विशेषकर गुजरात और राजस्थान के अंदर इसकी प्रमुख फसल है और कुछ हिस्से हरियाणा के अंदर भी हैं। लेकिन क्योंकि गवार की कमोडिटी एक छोटी कमोडिटी है और इसमें कुछ बाकी कमोडिटी के मुकाबले इसमें भाग लेने वाले की संख्या कम व्यापारियों की है, लेकिन व्यापारी एवं किसान इसमें समान रूप से इंटरेस्ट लेते हैं क्योंकि इसके अंदर उतार चढ़ाव अधिक होने से इसमें मुनाफा और नुकसान दोनों ही बड़ा होता है। गौरतलब है कि राजस्थान और गुजरात के व्यापारियों पर कोई पास गवार का एक एकाधिकार है और भारत देखा जाए तो गवार गम के निर्यात में एकाधिकार रखता है। कुछ माल पंजाब, कुछ पंजाब पाकिस्तान भी इसका निर्यात करता है, अफगानिस्तान भी, भी इसकी पैदावार होती है, लेकिन पूरा ध्यान पूरे विश्व का गवार गम के एक्सपोर्ट में भारत पे ही रहता है। गौरतलब है कि फसल इसका सितंबर अक्टूबर में आएगी और इस बार गुजरात और राजस्थान में गवार सीड की बिजाई कम होने के भी समाचार हैं, लेकिन अगस्त का महीना गवार सीड के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। यदि अच्छी बरसात होती है तो इसका यील्ड और फसल अच्छी आने की उम्मीद है। गौरतलब है कि अक्टूबर महीने के अंदर व्यापारी संगठनों का गवार सीड के ऊपर अपना अपना अनुमान दर्ज होता है। पिछले साल भी हमने एक अक्टूबर को जो अनुमान दिया था वो बिल्कुल अक्षर सत्य साबित हुआ था। दिसंबर दो हज़ार बाईस के अंदर हमने दो हज़ार तेईस के लिए अग्रिम गिफ्ट के रूप में या भेंट के रूप में दर्शकों के लिए एक शो बनाया था। उस समय लगभग गवार सीड के भाव चौंसठ सौ पैंसठ सौ के आसपास चल रहे थे। उस वक्त भी हमने, और जबकि व्यापारीगण सात हज़ार से बहत्तर सौ का अनुमान लगा रहे थे, उस वक्त हमने कहा था हम सहमत नहीं हैं। साथ साथ आपको याद होगा कि जब अक्टूबर के अंदर प्रथम सप्ताह में व्यापारियों का आकलन था और ग्वार सीड की पैदावार अच्छी बताई गई थी। उस वक्त हमने कहा था हमें तेजी नज़र आ रही है और एक अक्टूबर को हमने सन दो हज़ार बाईस को एक विशेष वीडियो हमने आपके लिए रिलीज़ किया था। और दोस्तों उसके बाद में ग्वार सीड में जो सैंतालीस अड़तालीस सौ से भाव चढ़े वो करीबन चौंसठ सौ पे, पे जाके रुके थे। तो दोस्तों ग्वार सीड की तेज़ी और मंदी, इसमें विशेष ध्यान जो भी रखते हैं वो हमारा चैनल बहुत ध्यान से देखते हैं। दोस्तों समय पे मुनाफा वसूली करना चाहे ग्वार सीड हो या व्यापार, दोनों के लिए ही सही रहता है। लेकिन नीचे भाव पे आप माल नहीं खरीदते हैं, ऊंचे माल पे जब तेज हो जाता है तब पूरी दुनिया उसको भागने पे दौड़ती है और उसके बाद सौ दो सौ रुपये की तीन सौ रुपये की तेज़ी दिखा के फिर ग्वार सीड नीचे आ जाता है और उसके बाद फिर व्यापारी महीनों तक इंतजार कर देते हैं, फिर थक कर माल बेच देते हैं। और विशेषकर जो एन सी डी एक्स के ऊपर माल खरीदते हैं, और अक्सर देखने में आता है कि बहुत सारे ऐसे व्यापारी हैं जिनको ग्वार सीड का फिजिकल जानकारी नहीं होती है, वो व्यापार नहीं भी करते हैं, लेकिन ग्वार सीड के का फ्यूचर मार्केट में ट्रेड कर बैठते हैं। तो दोस्तों ग्वार सीड की विशेष जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। All the best, good luck, happy trading.